ओम श्री गणेशाय नम्हा, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हर्दिक स्वागत है आज सुनिए पोश मास महात्म में आगे की कथा उससे पहले आप सभी से निरोध है कि हमारे चैनल पर आज आप भागवत कथा भी जरूर सुनिएगा उमीद है कि आपको ये कथाएं भी बहुत पसंद आएंगी त्रेता यूग था मिथला देश की गंड की नामक नगर में चकरपाणी नामक एक धर्मात्मा राजा राज्य करता था उसकी पतनी अत्यंत सुन्दरी और पतीव रता थी राज्य में आएके स्रोतों की कोई कमी नहीं थी इस कारण राजा तो सुखी थे ही प्रजा भी सभी प्रकार से निर्भय और निरोगी रहती थी सदा अपने राजा का जय जय कार करती रहती परन्तु राजा की अधिक आयू होने पर भी उसकी कोई संतान नहीं थी उन्होंने अनेकों यग्य, दान, व्रत, अनुस्ठान आदी किये किन्तु सभी निश्फल रहे अंत में राजा ने वन में जाकर तपस्या करने का विचार किया किन्तु एक समस्या सामने थी कि अब राजी को किसके भरों से छोड़ा जाए बहुत विचार करने पर भी इसका कुछ समधान दिखाई नहीं देता इसी अफसर पर वहां महरशी शौनक जी का आगमन हुआ राजा ने उनका बड़ा आदर सतकार किया और रिशी के प्रसन्न होने पर उन्होंने अपनी व्यथा होने सुनाई फिर राज छोड़कर वन में जाने का विचार बनाया महरशी ने राजा की बात पर कुछ देर तक गंभीरता से विचार किया और फिर बोले राजन तुम्हें वन में जाने की कोई अविश्यक्ता नहीं है तुम्हें तो पुत्र की प्राप्ती यहीं पर हो जाएगी महरशी की बात सुनकर राजा को बड़ी प्रसनता हुई राजा ने पूछा पुत्र होगा तो कब महरशी मेरी तो आयू बीती जा रही है मुझे सब कुछ इस पस्ट रूप से कहने की करपा करे तब शोनक जी कहने लगे राजन तुम्हारे भागी में पुत्र योग तो है किन्तु उसमें कोई संचित पाप बाधक रहा है उस बाधा का निवारन करने के लिए तुम्हें भगवान भासकर को प्रसन्र करना होगा इसके बाद महरशी ने राजा को सूरियोपासना का विधान बतलाया और बोले कि इसे अत्यंत श्रद्धा भक्ति सहीत करने पर सूरिय भगवान की कृपा अवशी ही प्राप्त होगी फिर पुत्र प्राप्ति के मार्ग में कोई बाधा भी नहीं आएगी यह व्रत अनुस्ठान एक मास तक करना होगा नित्य प्रती किसी देवेग्य ब्रहमन को एक दुधारू गाय दी जाए और एक लाख ब्रहमनों को भोजन कराया जाए अनुस्ठान पूर्ण होने पर सूरिय देव की पत्नी सहीत एक लाख नमस्कार करना भी अवशक है मुनी चले गए राजा ने अपनी पत्नी सहीत सूरि भगवान की उपासना आरंप कर दी अभी अनुस्ठान संपन नहीं हो पाया था कि एक दिन रानी ने सौपन में सौरि को अपने पती रूप में देखा और ब्रहमचर एक खंडित कर बैठी प्रात्यकाल उसने अपने सौपन की बात राजा को सुनाई उन्हें आश्चर हुआ बोले कोई बात नहीं मन में किसी प्रकार का विकार आने से ऐसा होना संभव होगा किन्तु मेरे मन में ऐसा कोई विकार नहीं आया है इसलिए अनुस्ठान की सफलता निश्चित है सुनकर रानी तो चुप हो गई किन्तु उसे लगा कि वह गर्भवती हो गई है दीरे दीरे गर्भ बढ़ने लगा और जैसे जैसे गर्भ बढ़ा वैसे वैसे उसके शरीर का तापमान भी तीवर होने लगा शरीर में बढ़ती हुई उष्णिता दाह का रूप लेने लगी इसी कारण उसके लिए शीतल उपचारों की विवस्था की गई तो भी गर्भ के कारण उत्पन हुई दाह को सहर सकने में वैस समर्थ नहीं हुई अंत में प्राण संकट में जाकर उसने समुद्र तट पर जाकर उस गर्भ को असमय ही गिरा दिया राजा ने ये बात सुनी तो दुख में भर गए परन्तु अपनी पतनी उग्रा की विवस्था की कारण वे कुछ नहीं कह सके किन्तु उधर वे गिरा हुआ गर्भ नस्ट नहीं हुआ बल्कि वे एक रोतर रूप बालक के रूप में पड़ा हुआ रोने लगा उसका रोना सुनकर धर्ती और आकाश कांप उठे उस बालक के तीन नेतर थे मस्तक बहुत बड़ा और मुख कुरूब थे केश लालवर्ण के थे और वे हाथ में तिरिशूर लेकर उत्पन हुआ था इस कारण समुद्री जीव भी व्याकुल हो रहे थे अतह समुद्र स्वेम मानव रूप धारण कर और बालक को उठा कर महराज चकरपानी के सामने उपस्थित हुआ उसने कहा राजन वे बालक तुम्हारा पुत्र है तुम्हारी राणी ने इसे मेरे तठ पर छोड़ दिया था इसके रोने से ही तीनों लोक काप उठे देखे बालक कितना तेजस्वी है जिसकी ओर देखना भी दुशकर है इसे संभाल ये बालक को प्राप्त करके राजा बड़े प्रसन हुए राणी ने भी बड़े प्रसन मन से उसे गोध मे लेकर इस्तन पान कराया उसके नाम सिंधू, उग्रेक्षन और विप्रसादन रखे गए वे शिगरिता से बढ़ने लगा उग्रेक्षन स्वभाव का क्रूर, एहंकारी और अतिन्त पलवान था बच्पन से ही वह मनुश्यों से तो क्या हाथियों से टकर लेने वाला हो गया उसने छोटी सी आयू में ही नजाने कितने हाथी आधी केवल मुक्य के प्रहार से ही धारशाई कर दिये नजाने कितने व्रक्ष किरा दिये उसके प्रबल प्राकरम को देखकर माता को बड़ा हर्श होता था शीग्रही किशोरावस्था को प्राप्त उग्रेक्षन ने अपने माता पिता से एक दिन कहा कि मैं तिरी लोगी पर अधिकार करने के उद्देश से वन में रहकर तपस्या करना चाहता हूँ इसलिए मुझे ऐसा करने की आग्या दीजे माता पिता ने प्रिसनिता पूर्वक आग्या दे दी अब उसने घोर वन में जाकर तपस्या करनी प्रारम कर दी एक सरोवर के तट पर वे तपस्या में भूखा प्यासा रहकर लीन रहने लगा उसने सूरी देव की उपासना करते वे दो हजार वर्ष बिता दिये शुदा अपिपासा धूप वर्षा आदी सहते सहते वे सूख कर काटा हो गया एक दिन भगवान भासकर प्रसन हुए उन्होंने प्रकट होकर अभीष्ट वर्मागने का आतेश्ट दिया तब उसने उनके चर्णों में अपना मस्तक रखकर निवेदन किया की प्रभो मैं सभी देवता मनुष्य आदी को जीत कर तीनों लोगों पर अपना अधिकार स्थापित कर लूँ और मेरी कभी मृत्य नहो ऐसा आशिरवाद मुझे दीजिए सूरिदेव बोले ऐसा ही होगा ये अमृत पात्र ग्रहन करो और इसे कंठ में लगाए रहना इसके रहते वे देवता मनुष्य नाग पशुआदी कोई भी जीब तुम्हें दिन रात सुभा या शाम कभी भी नहीं मार सकेगा जब ये पात्र हट जाएगा तभी अपने अंगूठे के नखागर पर करोणो ब्रहमांडों को धारन करने वाला कोई अवतारी पुरुशी तुम्हें मारेगा तुम तुम्हें तृभुवन को जीतने में भी सफल रहोगे फिर वरदाता सोरे के अंतरध्यान होने पर उग्रेक्षन ने उस अमरित पात्र को अपने कंठ में धारन किया और राजभवन में जाकर अपने माता बिता को भगवान भासकर से वर प्राप्ती का शुब समचार सुनाया जिससे वे भी अत्यंति प्रसन हुए और उसे सब प्रकार से समर्थ देखकर उन्होंने राजपाट सौप दिया और खुद पस्या करने के लिए वन में चले गए उग्रेक्षण ने राजा होते ही राजविस्तार का विचार किया और अमात्यों को कारिस संचालन का भार सौप कर दिग विजय के लिए चल पड़ा थोड़े ही समय में उसने अनेको राजा को अपने वश में कर लिया और जिन्होंने सामना किया उसके राज छीन लिये इस प्रकार उसने क्रूरता पूर्वक रक्तपान करते और उनके सर्वत्र आतंक फैलते हुए समस्त प्रत्वी पर अपना अधिकार जमा लिया अब उसने स्वर्ग पर आकरवन किया देवराज इंद्र ने एरावत पर चड़ कर सामना किया किन्तु उन्हें शिक्री ही पराजय का मुख देखना पड़ा उससे उनकी समस्त देव सेना छिन भिर्न हो गई देव नार्या सतित्व की रक्षा करने के लिए परवत की कंदराओं में जा चुपी उग्रेक्षर ने स्वर्ग पर अधिकार कर अपने एक विश्वास पात्र दैत्ति को वहां का अधिकारी बना दिया हार कर भागते वे इंद्र भगवान नारैन के पास व्यकुंठ में जाकर पुकारने लगे भगवान ने उन्हें आश्वासन दिया और गरुर पर विराजमान होकर स्वर्ग की ओर चल दिये उग्रेक्षर ने उन्हें देखा तो युद्ध के लिए तत्थपर हो गया हो रहा है इसलिए उन्होंने नीती से कारे लेते वे कहा है असुर राज मैं तुम्हारे पराक्रम को देखकर अत्यंत प्रसन हूँ इसलिए मुझसे कोई अभीस्ट वर मांग लो तब वह बोला हे दिवाधी अगर आप प्रसन हैं तो कृपा कर मेरे गंड की नगर में सदैव निवास करें बस इतना सही वर मुझे चाहिए शुरी हरी ने स्विकार कर लिया अब उसने बैकुंट की विवस्था करने के लिए भी एक विश्वासी असुर की नियुक्तिकी और भगवान को साथ लेकर अ इंद्र आदी देवताओं ने उनसे कहा प्रभो आप तो इस मर्तिधाम में कारवास कर रहे हैं अब हमारा क्या होगा जगदीश्वर श्री विश्णु ने हस्तेवे कहा काल का उलंगन कोई नहीं कर सकता उसी के प्रभाव से सब देहधारी उत्पन होते वरद्धी को प्रा गाथा सुनाता रहता जिससे उन्हें बड़ी प्रसनेता होती और विश्णु आशिरवात दिया करती परंतु वे कभी ये नहीं पूछते कि तु शासन कैसे चलाता है कहीं कोई अधर्मकारी तो नहीं करता प्रजा जनों को सुखी तो रखता है या नहीं अब उसने एक चर पर उग्रेक्षन मूर्ती स्थापित कर उनका नित्य पूजन किया जाए राजा के भैसे सबको वही करना पड़ा जो विद्वान और धर्मकी पुरुष योगी तपस्वी आदी उस प्रकार के त्यचार को नहीं सहते थे वे नगर छोड़कर जंगल में चले गए चारो और असुरों का जोर बढ़ गया मांसमदीरा, सेवन, सतित्वनाश, चोरी, जूट, छल, कपट, आदी की घटनाएं चारो और होने लगी इस प्रकार जहां देखो वहीं आसुरी कर्म ही दिखाई देते थे उग्रेक्षन के अत्यचारों से पीडित हुए देवगण एक गुप संकटों को नस्ट करने में समर्थ हैं संसार के सर्ग पालन और ले में वेही परमात्मा का एक मात्र कारण है इस देते का विनाज भी वही कर सकते हैं उन विग्नेश्वर विनायक को माग मास की चतुर्थी तिती बहुत प्रे हैं उस दिन जो उनका पूजन करता है वही कार किया जाए गुरुदेव अगर पूरा बताने की किरपा करें तो वैसा ही करने को हम तत पर हूँ ब्रस्पति जी बोले अब माग मास का ही आरंब है कृष्ण पक्ष के इस मंगलवार को ही चतुर्थी तिथी आ रही है उसी दिन उनका शोड़शोप चार पूजन करते वे उनकी इस्तुति करें तो वे करुणा सिंधु उस द्यात्य को शीगरी मार डालेंगे तब तुम अपने पद को भी पुनःप्राप्त कर सकोगे देव गुरु ब्रस्पति जी के आदिशा नुसार माग कृष्ण चतुर्थी को देवताओं ने संकस्ति चतुर्थी का व्रत आरंप किया भगवान गणपती की प्रतिमे स्थापित कर शोड़ुशो अपचार पूजन करने के बाद भावपोन हिरते से उनकी इस्तुति की कि हे दीनों के स्वामी हे दया सिंधु हे ज्यान गम आपको नमस्कार है हे मायातीत भगतों के अभीष्ट पूर्ण करने वाले आपको बार-बार नमस्कार है देव गणु की इस्तुति से प्रसन हुए वरद विनायक भगवान प्रकट हो गए वे सिहों के समान प्रतित होने वाले मुशक पर सवार और अध्वत वस्त्र आबुशनों से सोशोबित हो रहे थे उन्होंने कहा हे देव गणु तुम्हारे इस वरत के प्रभाव से ही आपसे साक्षा दर्शन कर रहे हैं हे नात उग्रेक्षन नामक असुर राज ने हमारा राज छीन लिया और भगवान विश्नु को भी कैद कर लिया है हे दयालू हम अपना खोया हुआ वैभव पुनह शीगरही प्राप्त कर ले ऐसी करपा कीजि ऐसा कहकर भगवान विनायक अंतरधियान हो गए इधर देवताओं के पराभव का समचार मिलने पर भगवान शंकर और पार्वती जी और साथ कोटी गणों के साथ केलास छोड़कर तिरी संध्या छेतर में निवास करने लगे वहां देवराज के भई से संत्रस्त हुए गौतम आधियानेक रिशी महर्शी पहले से ही निवास कर रहे थे वहीं भगवान शंकर ने भी तपस्या आरंब कर दी एक दिन समय प्राप्त होने पर देवी पार्वती ने अपने नाथ से पूछा प्रभो आप तो स्वयमिस रष्टी, स्थिती और प्रलय के एक मात्र कारण है फिर आप किसकी प्रसनिता के लिए तपस्या कर रहे हैं करप्या ये रहसी मुझे भी बताईए तब शिवजी बोले प्रिये अनंत कर्म वाले जिन भगवान के प्रत्येक रोम में असंक ब्रमा वे समस्त गुणों के ईश्वर, गुनेश ही मिरे आराथे हैं अनेक व्यक्ती उन्हीं गुनेश को गणेश भी कहते हैं उनकी प्रसनिता प्राप्ति के लिए तपस्या करना आवशक होता है गौरी ने तपस्या की विधी पूछी तो शिवजी ने उन्हें गणेश जी के ए जहां उन्होंने बारवश्ट गोर तप किया तब ही उन्होंने भगवान गनेश के दर्शन किये उनका अधबुत रूप था तस भुजाएं, गजवदन, मस्तक परचंद्रमा, मध्यभाग में नारायन मुख दक्षन भाग में शिवमुक और वाम भाग में ब्रह्म मुख दिखाई देता था वे शेशनाग और पदमासन लगाई हुए विराजमान थे उस गौर वर्ण प्रभु ने अपनी गंभीर वानी में कहा हे जगदिश्वरी आपकी तपस्या से मैं अत्यंत प्रसन हूँ आप अपना अभीष्ट वर मांगिये तब देवी ने उनसे कहा कि प्रभो अगर आप प्रसन है तो मैं चाहती हूँ कि आपकी तुस्टी के अलावा अन्नि कोई वर मुझे प्राप्त ना हूँ आप मेरे पुत्र के रूप में प्रकट होकर निरंतर दर्शन को प्राप्त कराएं एवा मस्तु कहकर देवाधी देव गणेशी अंतर ध्यान हो गए फिर देवी ने वहाँ एक सुंदर मंदिर की स्थापना करके गणेशी की मूर्ती स्थापित की और उसका नाम रखा गिरिजात्मज और फिर वे भगवान के पास चली गई और उन्हें अपने वर्प प्राप्ति की बात बताई सुनकर शिवजी बोले देवी भगवान तुमारे पुत्र रूप से अवतार लेकर देथ उग्रेक्षन और उसके साथियों को मार कर प्रत्वी का भार उतारेंगे और इंद्रादी लोगपालों को उनके अधिकारों की पुने प्राप्ति कराएंगे इसके बाद उस छेत्र में देवी पार्वती जी का तप चर्चा का विशय बन गया धीरे धीरे भादरपत शुक्ल चतुर्थी का आगमन हुआ उस दिन चंद्रवार, स्वातिनक्षत्र, सिह लगन और पांच शुब लगनों का साथ था देवी ने गणेशी का शोड़ुशोप्चार पूजन किया ही था उन्होंने देवी से कहा हे मातेश्वरी मैं वही गणेश हूँ जिसकी आप निरंतर आराधना करती रहती है अब आपके पुत्र रूप से मेरा प्राकटी हुआ है तब देवी पारवती बोली महा महिमा मैं अपने स्विराट रूप को छोड़कर अब मुझे पुत्र सुख दो इतना कहते ही उन्होंने सुन्दर बाल रूप धारन कर लिया सुन्दर नासिका तीन नेत्र छै बुजाए विशाल वक्ष इस्थल दर्शने मुख, चरणों मेध्वज, अंकुष, कमल आधी के शुपचिन तथा करोणों चंद्रमाओं के समान उज्वल गौर वर्ण था तभी भगवान शंकर ने बालक को देकर प्रणाम की और बोले पारवती ये बालक रूप में सभी प्राणियों के स्वामी सभी लोकों के नाथ सभी के आश्रे भूत परमात्मा है यही गणेश तुम्हारे पुत्र रूप से प्रकट हुए है तभ शिवजी ने बालक का जात कर्म संसकार कराया और विप्रों को इच्छित दान किये देवी ने उन्हें स्तनपान कराया समस्त छेत्र में जोतिशी गण उपस्थित हुए उन्होंने बालक का नाम विग्नहरन, विनायक, गुनेश और गणेश रखा और कहा कि ये बालक सभी शुब कर्मों में प्रथम पूझनी होगा इसके द्वारा देत्यों का संगहार अवश्य अंभावी है इसके आगे का वरतान्त आप अगले धह में सुनेंगे उमीद करती हूँ, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी